चैनल के सभी दर्शकों को नमस्कार, जय श्री कृष्णा। हम कैसे पता करें कि हमारा भावी दाम्पत्य जो जीवन साथी है, स्त्री हो या पुरुष, उसके जीवन में जीवन साथी का महत्व तो होता ही है। जीवन साथी होगा तो किस कुल से होगा, उच्च कुल वाला होगा या नीच कुल वाला होगा, हमारे कुल से अपेक्षा उसके विचार कैसे होंगे और हमारे साथ तालमेल कैसा होगा। तो प्रत्येक व्यक्ति की जन्म कुंडली में भिन्न भिन्न जो होते हैं ना लग्न होते हैं। मैंने यहाँ पर मेष लग्न का चार्ट लिया हुआ है। आपकी जन्म कुंडली में कोई भी लग्न हो सकता है, लेकिन मूलतः आपके सप्तम स्थान से ही, सप्तम घर के स्वामी से ही पता लगेगा कि आपका जीवन साथी कैसा होगा। इस विषय को जानने के लिए हम इस मेष लग्न के चार्ट से इस तरह से आइए समझते हैं। यहाँ ध्यानपूर्वक देखिए, मेष लग्न के ठीक सातवें घर में सेवंत लिखा हुआ है। सेवंत का मतलब होता है तुला, और तुला राशि का स्वामी शुक्र है। अब शुक्र की शत्रु राशि, जैसे मान लेते हैं शुक्र की शत्रु राशि है सूर्य की राशि सिंह। यदि यह शुक्र सिंह राशि में होगा तो ये इसके लिए शत्रु बन गया। अतः यहाँ पर अच्छे घर से तो आएगी, लेकिन वह व्यवहार करेगी शत्रु की तरह। कुल अच्छा होगा क्योंकि सूर्य बढ़िया है, सूर्य की राशि बढ़िया है, परंतु शत्रु की राशि में बैठ करके सप्तमेश अगर है तो जीवन में जीवन साथी नरक बना देगी जिंदगी। पति है तो स्त्री के लिए, स्त्री है तो पति के लिए। अच्छा, अब यही सप्तमेश यदि शुक्र की मान लीजिए परम उच्च अवस्था है मीन राशि में, मीन राशि में शुक्र बैठा हो यहाँ पर, तो अब ऐसी अवस्था में चूंकि मीन परम उच्च राशि है, तो ऐसे स्तर के अनुसार जो स्त्री आएगी बड़ी अच्छी आएगी, सुंदर होगी, बहुत सुंदर होगी, और साथ ही साथ जीवन के प्रत्येक सुख को देने वाली भी होगी, लेकिन खर्चीली होगी। लेकिन लेकिन ध्यान से सुनिएगा इस बात को, सप्तमेश चूंकि परम उच्च है तो वो उच्च कुल से आएगी। इसी तरह से शुक्र नीच का कन्या में होता है। चूंकि हम यहाँ पर मेष राशि के ऊपर चल रहे हैं तो हम शुक्र को ही मानेंगे। अगर आपकी मिथुन राशि होती, मिथुन लग्न होता तो बृहस्पति सप्तमेश होता। इसी तरह यदि सिंह लग्न होता तो सप्तमेश शनि होता। तो आपने अपने सप्तमेश के अनुसार ये विचार करना है।
मान लीजिए सप्तमेश शुक्र नीच राशि, नीच स्थान कन्या में होता, तब ऐसी अवस्था में आपका जीवन साथी नीच कुल से, निम्न वर्ग से, स्वभाव की गड़बड़ी के साथ साथ आपके साथ अच्छा विचार तालमेल न बना पाता। अतः यह सिद्ध हो गया कि अगर शुक्र निचले यानी सप्तमेश अगर निचली राशियों में है तो आपका जीवन साथी आपसे निचले कुल से आएगा। ये तो हो गई एक बात। अब हम आगे और विचार करते हैं, दूसरी स्थिति को देखते हैं। चूंकि हमने ये कहा था कि हमें तुलना करना है, हमारी राशि यहाँ पर लग्न मेष है तो हमारे मेष लग्न का मालिक मंगल है। यदि मंगल अपने उच्च राशि में, स्वराशि में या परम उच्च अवस्था में, प्रदीप्त अवस्था में हो, एग्जाम्पल जैसे मंगल यहाँ मकर में बैठा होता, तो हमारा कुल स्त्री कुल से प्रबल होगा, अर्थात हमारे कुल से स्त्री का कुल निम्न वर्ग का होगा। इसी बात को हम नवांश चक्र से भी विचार कर लेते हैं, क्योंकि नवांश चक्र जो है वो स्त्री विचार के लिए सर्वोपरि बताया गया है, जीवन साथी के लिए सर्वोपरि बताया गया है। अब आपकी जन्म कुंडली में जो सप्तमेश है यहाँ पर वो शुक्र है, फर्ज कीजिए ये शुक्र है, नवांश कुंडली में आप चले जाइए, हर एक व्यक्ति की जन्म कुंडली में नवांश चक्र आजकल निकला हुआ होता है। नवांश चक्र में जाकर के वहाँ आपने देखना है कि आपका जो शुक्र है नवांश चक्र में किस जगह बैठा हुआ है, भार्यांश में बैठा हुआ है, लाभांश में बैठा हुआ है, धनांश में बैठा हुआ है, सुखांश में बैठा हुआ है, ये आपने देखना है। मान लीजिए आपकी जन्म कुंडली में यहाँ पर सप्तमे शुक्र है और नवांश चक्र में यही शुक्र लाभांश में बैठा हो, फर्ज कीजिए मेष राशि का नवांश, एक उदाहरण के तौर पे हम बता रहे हैं कि फर्ज कीजिए आपके नवांश में मिथुन लग्न है। अब मिथुन लग्न का जो लाभांश है वो हो गया मंगल मेष। अब यहाँ देखना है कि शुक्र यदि नवांश में लाभांश यानी ग्यारहवें स्थान पर बैठा है तो समझ लीजिए कि आपकी पत्नी के द्वारा आपके जीवन में धन का लाभ अत्यधिक मिलेगा। तो ये विचार आपको पत्नी के लिए करना चाहिए।
तो इस हिसाब से यदि लग्नेश सप्तमेश से बली हो और उच्चस्थ व शुभ ग्रह के साथ हो और केंद्र बलि त्रिकोण में हो तो वह अपनी भार्या से उच्च कुल का होगा। यदि सप्तमेश लग्नेश से कम बल रखता हो, लग्न के मालिक से कम बल रखता हो और सप्तमेश अस्त हो अथवा मित्र ग्रह में हो अथवा नवांश में नीच राशि का हो तो उस जातक का विवाह अपने से नीच कुल की कन्या से होता है। और यदि लग्नेश सप्तमेश से निर्बल हो और यदि लग्नेश पाप ग्रह के साथ हो या नीच नवांश का हो या अष्टमस्थ हो तो जातक अपने स्त्री से नीच कुल का होगा और नीच व्यवहार वाला होगा। उसकी स्त्री उच्च कुल की होगी, उच्च व्यवहार वाली होगी। इसी तरह से उपपद से द्वितीय स्थान का स्वामी यदि उच्च राशि में स्थित हो तो उच्च कुल की स्त्री मिलती है, और यदि नीच राशि में स्थित हो तो नीच कुल की स्त्री मिलती है। इसका मैंने विवरण पिछले उपपद और पद लग्न के अनुसार दिया हुआ है। वीडियो कैसा लगा? नमस्कार।